Hello guys, welcome back to my channel. आज हम आपको बहुत ही प्यारा सा टॉप और पैंट की कटिंग बताने जा रहे हैं। तो यहाँ पर मैंने दो कपड़े ले लिए हैं। ये दोनों कपड़े हमारे आधे आधे मीटर के हैं। अब सबसे पहले हम टॉप कट करेंगे। तो यहाँ पर हमारे फूल सीधा हैं, इसलिए हमने डबल बिछा के सबसे पहले आगे और पीछे भाग को अलग अलग करना है। उसके बाद ही गले की कटिंग करेंगे। तो यहाँ पर हमारे टॉप की लंबाई सत्रह इंच है। तो वहाँ पर हम निशान लगा के सबसे पहले सीधे निशान से ही हम कपड़े को कट करके अलग कर देंगे। उसके बाद ही हम सारे निशान लगाएँगे। तो यहाँ पर हमने दोनों कपड़े कट करके बराबर कर लिए हैं। अब हम आगे और पीछे दोनों का सेम निशान लगाएँगे। तो यहाँ पर हमने शोल्डर पाँच इंच लिया है और पाँच इंच पे निशान लगा के हमने आर्म होल चार इंच पे लिया है। अब हम दोनों निशानों को आपस में मिलाते हुए एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने लाइन ड्रॉ कर ली है। अब हम सीने का चौथाई भाग लेंगे। तो यहाँ पर हमारा सीना अट्ठाईस इंच है तो उसका चौथाई भाग सात इंच और एक इंच मार्जिन और नीचे से भी हम सात इंच बराबर लेंगे क्योंकि ये हमारा प्लेटेड टॉप हो। अब हम शोल्डर से आर्म होल तक सीधा निशान एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे जो कि रेगुलर शेप में होगा और आधा इंच की दूरी पर इसकी गोलाई दे देंगे। तो यहाँ पर हमने आधा इंच की गोलाई दे दी है। अब हम आगे का गला कट करेंगे। तो यहाँ पर हमने दो इंच आगे का गला ले लिया है और तिरछा निशान से शेप देते हुए इसकी गोलाई दे देंगे। अब हम पीछे के बैक पल्ले के भी निशान लगाएँगे। तो यहाँ पर हम एक इंच पे बैक पल्ला करेंगे और उसी निशान पे इसको मिला देंगे। यहाँ पर हमारे दोनों निशान लग गए हैं। हम पहले पीछे का पल्ला कट करेंगे, उसके बाद ही आगे का पल्ला कट करेंगे। तो जो हमने गले का पीछे का शेप दिया है उसी निशान पे इसको हम कट कर देंगे। तो यहाँ पर अब हम आर्म होल भी कट कर देंगे और आगे का पल्ला हटाते हुए अब हम पीछे के पल्ले को अलग करके आगे के पल्ले पे जो हमने आगे के गला का निशान लगाया है उसे कट कर देंगे। तो यहाँ पर हमारा आगे का गला कट गया है। अब हम पीछे के पल्ले पे एक हुक लगाएँगे। तो यहाँ पर हम चार इंच पे एक निशान लगाएँगे और इसी निशान के बराबर एक लाइन ड्रॉ करेंगे और बीच से हम इसको कट कर देंगे। आप चाहे तो इस पर चैन भी लगा सकते हैं। हमने यहाँ पे हुक का इस्तेमाल किया है। तो यहाँ पर आप ऐसे ही कट कर लेंगे तो गला आसानी से जाएगा। तो हमारे दोनों पार्ट कट गए हैं। अब हम इसके गले का कॉलर कट करेंगे। तो यहाँ पर हमने डबल फोल्ड कपड़ा बिछा लिया है। अब हम साढ़े चार इंच पे निशान लगाएँगे और गले का नीचे तीन इंच लगाएँगे और एक बॉक्स तैयार करेंगे। अब हम इसमें कॉलर की गोलाई देंगे। तो यहाँ पर हमने कॉलर की गोलाई एक इंच से दे दी है। अब हम ढाई ढाई इंच पे बाहर की तरफ़ से निशान लगाएँगे और ये निशान हम बराबर से लगाएँगे क्योंकि हमारा एक कॉलर का शेप है। आप चाहे तो इसमें बकरम का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर हमने बकरम नहीं लगाया है और हम कपड़े से ही इसका कॉलर तैयार करेंगे। तो यहाँ पर हमने निशान लगा लिया है। अब हम सेम निशान को बराबर से मिला लेंगे और इसी निशान पे इसको कट कर लेंगे। तो दोस्तों, ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आगे आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुँच जाए। अब हम सेम कलर के बराबर से एक और भाग कट कर लेंगे क्योंकि हमारा आगे और पीछे दोनों का कलर होगा। तो यहाँ पर हम बराबर से कपड़े को रखते हुए सेम निशान पे कट कर लेंगे, उसके बाद ही अंदर का कपड़ा कट करेंगे।
तो गाइज़, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक कीजिएगा और शेयर करके सब्सक्राइब किया बटन दबाइएगा और बेल आइकन को प्रेस करके हमें सपोर्ट कीजिएगा। तो यहाँ पर हमने अंदर का गला भी कट कर दिया है। अब हमारे ये दो पल्ले एक बराबर से ही सेट होंगे और कॉलर तैयार करेंगे। तो अब हम इसकी पैंट कट करते हैं। तो चलिए हम इसकी पैंट कट करते हैं। तो यहाँ पर हमने आधा मीटर जो कपड़ा लिया था उसे हमने डबल फोल्ड बिछा लिया है। अब हम एक बार और इसे फोल्ड करके बिछा लेंगे। तो यहाँ पर हमारा फोर फोल्ड कपड़ा हो गया है। अब हम इस पर पैंट की माप लगाएंगे। तो यहाँ पर हमारे पैंट की लंबाई बारह इंच है। तो अब हम बारह इंच पे एक निशान बनाएंगे और ऐसे ही निशान बनाते हुए दोनों तरफ से बराबर कर लेंगे और एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब हम ऊपर से कमर का निशान लगाएंगे। तो यहाँ पर हमने साढ़े आठ इंच पे कमर का निशान लगाया है। अब आसन हम साढ़े नौ इंच पे लगाएंगे और एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे और आगे पे हम गोलाई देते हुए एक निशान लगाएंगे। तो नीचे हम आठ इंच पे इसकी मोहरी कट करेंगे। यहाँ पर हमने मोहरी पे निशान लगा लिया है। अब नीचे से हम एक एक इंच की दूरी पर एक और लाइन ड्रा करेंगे। यहाँ से हमारी पैंट का फोल्ड होगा। तो सबसे पहले हम नीचे से कट कर देंगे, उसके बाद ही हम आसन को कट करेंगे। तो यहाँ पर हम जहाँ से हमने निशान लगाया है उसे डबल फोल्ड करते हुए ही हम इसे कट करेंगे, जिससे हमारे नीचे पैंट की मोहरी का शेप आ जाए। और हम इसके बाद आसन को कट करेंगे। दोस्तों, Gungun fashion world आपका अपना चैनल है। आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, अपने दोस्तों तक शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आगे आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुंच जाए। यहाँ पर अब हम इसकी बेल्ट कट करेंगे। तो यहाँ पर हम बेल्ट की चौड़ाई तीन इंच लेंगे और कपड़ा को डबल फोल्ड करते हुए ही हम कट करेंगे, क्योंकि हमारी बेल्ट इसकी लंबी होगी। तो यहाँ पर हमने तीन इंच की लाइन ड्रॉ कर दी है। अब सेम निशान पे इसको हम कट कर देंगे। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो कहीं भी कोई दिक्कत लग रही हो तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, हम उसे आपके लिए समाधान करने की पूरी कोशिश करेंगे। तो यहाँ पर हमारी बेल्ट कट गई है। अब हम इसके आसन पे सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ पर हमें आधा इंच की दूरी पर ही आसन की सिलाई लगाना है। ऐसे ही हमें दोनों तरफ आसन पे सिलाई लगा लेना है। तो गाइज, Gungun fashion world आपका अपना चैनल है। आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, अपने दोस्तों तक शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आगे आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुंच जाए।
तो यहाँ पर हमने दोनों तरफ आसन पे सिलाई लगा ली है। अब हम नीचे की मोहरी में सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ पर हमने जहाँ से निशान लगाया था वहीं से फोल्ड करते हुए मोहरी पे सिलाई लगा लेंगे।
दोस्तों, ये पैंट और टॉप जितना ही देखने में सुंदर लगता है, बनाने में उतना ही आसान है। बस आप लोग ऐसे ही full tutorial step by step देखेंगे तो आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पर हमने एक तरफ मोहरे में सिलाई लगा ली है। अब हम दूसरी तरफ भी सेम निशान पे बराबर से रखते हुए सिलाई लगा लेंगे। तो दोस्तों, आगे आपको किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और बेल आइकन को प्रेस करके हमें सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा।
तो यहाँ पर हमने दोनों मोहरी में सिलाई लगा ली है। अब हम नीचे से दोनों मोहरी को आपस में ज्वाइंट करते हुए नीचे का भाग तैयार करेंगे। तो यहाँ पर हमें आधा इंच की दूरी पर ही सिलाई लगा लेना है और एक तरफ से दूसरे तरफ से घुमाते हुए इस पर सिलाई लगा लेना है। दोस्तों, आपको हमारे चैनल पर तरह तरह के ब्लाउज के बैक नेक की डिज़ाइन, सूट की डिज़ाइन, गले की डिज़ाइन और कुर्ते की डिज़ाइन, तरह तरह के सिंपल सलवार के डिज़ाइन देखने को मिलेंगे। अगर आपको step by step easy tutorial देखना है तो आप हमारे चैनल पर जाके देख सकते हैं। अब हम ऊपर की बेल्ट तैयार करने के लिए यहाँ पे ढाई ढाई इंच पे निशान लगाएंगे। ऐसे ही हम पूरे गोलाई में निशान लगा लेंगे और दूसरी तरफ भी फोल्ड करते हुए एक बराबर से इस पे निशान लगा लेंगे। आप चाहे तो ऊपर इलास्टिक के लिए अलग से भी कपड़ा जोड़ सकते हैं। तो यहाँ पर हमने निशान लगा लिए हैं। अब हम इसी निशान पे फोल्ड करेंगे और आधा इंच का कपड़ा अंदर की तरफ से लेते हुए पूरी गोलाई में हम इस पर सिलाई लगाएंगे। और याद रहे कि हमें सेम सिलाई निशान पे ही लगानी है, ना ही आगे और ना ही पीछे। दोस्तों, ऐसे ही टिप्स और ट्रिक देखने के लिए आप हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए और हमें सपोर्ट करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आगे आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुंच जाए। तो यहाँ पर हमें कपड़े को बराबर से बैठाते जाना है और उस पर सिलाई लगाते जाना है। बस हमें नीचे की तरफ आधा इंच के बाद सिलाई को छोड़ना है क्योंकि वहीं से हम इस पर इलास्टिक पास करेंगे। तो यहाँ पर हमने आधा इंच कपड़े को छोड़ दिया है। अब हम इसी पे इलास्टिक लगाएंगे। तो सबसे पहले हम इसी सिलाई के ऊपर से आधा आधा इंच पे एक और निशान लगाएंगे और इस पे हम डबल सिलाई करके अपनी पैंट को तैयार करेंगे। ऐसे ही हम पूरे घेरे में बराबर से आधा आधा इंच की दूरी पे निशान लगाते जाएंगे और लाइन को ड्रॉ करते जाएंगे। तो यहाँ पर हमने आगे और पीछे बराबर से लाइन को ड्रॉ करना है। तो यहाँ पर हमने लाइन ड्रॉ कर ली है। अब हम इसी निशान पे एक और सिलाई लगाएंगे। दोस्तों, जैसे हमने नीचे वाली सिलाई लगाई थी, सेम एक बराबर से इस पे पूरे में सिलाई लगानी है। इसमें हमें आधा इंच का गैप नहीं छोड़ना है और पूरे में निशान के पास से ही सिलाई लगाते जाना है और अपना पैंट तैयार करना है। तो यहाँ पर ये वीडियो आपको अगर ना समझ में आए तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, हम उसे आसान तरीके से बताने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पर हमारी सिलाई लग गई है। अब हम इसमें इलास्टिक डालेंगे।
तो यहाँ पर हमने पाव इंच की इलास्टिक ली है। अब हम इसकी लंबाई लगाएंगे। तो यहाँ पर हमने सोलह इंच की लंबी इलास्टिक ली है और इसी को हम आलपिन की सहायता से इसके अंदर पास करेंगे। तो हमने यहाँ पे जो आधा इंच का होल छोड़ा था उसी के बराबर से इस पे इलास्टिक को डालते जाएंगे और पूरे कमर में ऐसे ही हम गोलाई में इलास्टिक डाल लेंगे। तो यहाँ पर हमने इलास्टिक डाल लिया है। अब हम दोनों इलास्टिक को आपस में एक साथ ज्वाइंट कर लेंगे। तो यहाँ पर हमें इलास्टिक को आपस में ज्वाइंट करते हुए इसमें बराबर से सिलाई लगा देनी है और बराबर से कमर को एक साथ सेट करते हुए इसे तैयार करना है। अब हम इसके साइड की स्टिप तैयार करेंगे और बेल्ट तैयार करेंगे। तो सबसे पहले हमने जो तीन इंच की चौड़ी पट्टी ली थी उसकी हम इसकी बेल्ट तैयार करेंगे। तो यहाँ पर हमें पूरी बेल्ट में सिलाई नहीं लगानी है, आधे की तरफ से दूसरी तरफ सिलाई लगानी है और आधे में दूसरी तरफ से सिलाई लगानी है और एक इंच बीच में इसमें भी होल छोड़ना है जहाँ से हमारी बेल्ट को उल्टेंगे।
दोस्तों, Gungun फैशन में ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो आपको देखने को मिलेगी। बस आप लोग ऐसे ही अपना प्यार और भरोसा हमारे साथ साझा करते रहिएगा और हमारे चैनल को सपोर्ट करते रहिएगा। तो यहाँ पर हमें बराबर से सिलाई लगा लेनी है और इसको सेट करते हुए इस पर उलट के सिलाई लगा लेनी है। तो हमने यहाँ पे दोनों तरफ से सिलाई लगा ली है। अब हम इसको उलट के सीधा करेंगे और ऐसे ही हम दूसरी तरफ भी बराबर से रखते हुए सीधा कर लेंगे। तो यहाँ तरफ हमने एक तरफ की बेल्ट तैयार कर ली है। अब हम दूसरी तरफ भी बराबर से इसको पेन की मदद से उलट के सीधा कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने उलट के सीधा कर लिया है। अब हमने जो नीचे से दो इंच का होल छोड़ा था उस पर हम इस पर बराबर से रखते हुए सिलाई लगा लेंगे। दोस्तों, Gungun fashion world आपका अपना चैनल है, आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सपोर्ट कीजिए। तो यहाँ पर हमारी बेल्ट तैयार हो गई है। अब हम इसकी साइड की स्टिच तैयार करेंगे। तो यहाँ पर हमने छः इंच लंबी पट्टी ली है और डेढ़ इंच चौड़ी ली है। अब हम इसे फोल्ड करते हुए इसकी दोनों साइड की स्टिच एक साथ तैयार करेंगे। तो यहाँ पर हमने सिलाई लगा ली है। अब हम इसको बीच से बराबर से फोल्ड करते हुए कट कर देंगे और दोनों तरफ इसमें कमर के पास ज्वाइंट करेंगे। तो यहाँ पर हमने जहाँ पर चुन्नट डाली थी ऊपर से और नीचे से मोड़ते हुए लगा लेनी है। दोस्तों, आप चाहे तो इसे कॉटन कपड़े में, साटन कपड़े में, किसी भी कपड़े में बना सकते हैं। यहाँ पर हमने समर स्पेशल कॉटन के कपड़े में बचे हुए सलवार के कपड़े का यूज करके और कुर्ते के कपड़े का यूज करके इस टॉप और पैंट को तैयार किया है। तो यहाँ पर हमने दोनों तरफ स्टिप लगा ली है। अब हम इसमें बेल्ट को पास करेंगे और इसका फाइनल लुक देंगे। तो यहाँ पर हमने दोनों तरफ बेल्ट अटैच कर ली है। तो यहाँ पर हमारी पैंट बन के तैयार हो गई है। अब हम इसकी टॉप को स्टिच करेंगे। तो अब हमने जो टॉप कट किया था, सबसे पहले हम पीछे के पट्टी को तैयार करेंगे। तो यहाँ पर हमने दो इंच चौड़ी पट्टी ली है और सेम इसके बराबर से रखते हुए बिल्कुल किनारे से इस पर सिलाई लगानी है और बराबर से सिलाई दोनों तरफ लगाते जाना है। तो यहाँ पर हमें बराबर से ही पट्टी को रखते जाना है और बीच में सिर्फ एक सूत का ही गैप होना चाहिए। तो यहाँ पर हमने सिलाई लगा दी है। अब हम इसे बराबर से बीच के भाग से कट कर देंगे। हमें याद रखना है कि हमारी सिलाई न कटने पाए। तो अब हम इसे फोल्ड करके उल्टा करेंगे और इस पट्टी पे सिलाई लगाएंगे। तो सबसे पहले हम अंदर की तरफ से इसे बराबर से फोल्ड कर देंगे और डबल फोल्ड करते हुए ही इस पे हमें सिलाई लगानी है। तो यहाँ पर हमें बराबर से पट्टी को सेट करते जाना है और उस पर सिलाई लगाते जाना है। दोस्तों, आगे आपको कौन सी कटिंग और stitching की वीडियो चाहिए आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और हम उसे डालने की पूरी कोशिश करेंगे। तो यहाँ पर हमें बराबर से ही सेट करते हुए पट्टी पे सिलाई लगानी है, जिससे कि आगे हमारी पट्टी पे लूजिंग ना आए। तो यहाँ पर हमने सिलाई लगा ली है। अब हम बराबर से इसको रखते हुए जाएंगे और बराबर से एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। अब हम इसके गले पे दोनों तरफ से दो दो प्लेट डालेंगे, जिससे कि हमारा गला तैयार हो जाए। ये हमारे रेगुलर टॉप का कटिंग और stitching का वीडियो है। तो आप भी ऐसे ही टॉप आसानी से बना सकते हैं और इसमें ज़्यादा कपड़े की ज़रूरत भी नहीं पड़ती है। ये हमने आधा मीटर कपड़े पे तैयार किया है।
तो यहाँ पर हमने पीछे का पल्ला तैयार कर लिया है। अब हम आगे के पल्ले में भी ऐसे ही दोनों तरफ़ से दो दो प्लेट डालेंगे। तो आगे की प्लेट हमारी एक तरफ़ से दो रहेंगी और दूसरे अपोजिट साइड से भी दो दो प्लेटें हम डालेंगे और बीच में हम बराबर से दूरी छोड़ देंगे। तो यहाँ पर हमारे आगे के पल्ले में भी प्लेटें पड़ गई हैं। अब हम इसके दोनों पल्ले को आपस में रखते हुए साइड की सिलाई लगाएँगे। तो यहाँ पर हमें दोनों पल्ले बराबर से रखना है और आधा इंच की दूरी पर इस पर सिलाई लगाना है। दोस्तों, Gungun fashion world में आपको छोटे से बड़े तक के सारे लोगों के कपड़े देखने को मिलेंगे और आपको बहुत ही आसान तरीके से step by step full tutorial दिखाया जाएगा। बस आप लोग ऐसे ही हमारे साथ ऐसे अपना सपोर्ट बनाए रखिएगा। तो यहाँ पर हमें दोनों तरफ़ से आधा आधा इंच की दूरी पर बराबर से सिलाई लगा लेनी है। तो यहाँ पर हमने दोनों तरफ़ सिलाई लगा ली है। अब हम इसकी स्लीव्स तैयार करेंगे। तो यहाँ पर हमने डेढ़ इंच चौड़ी पट्टी कट की है। अब हम इस पर डबल फोल्ड करते हुए इस पर सिलाई लगाते जाएँगे और सेट करते जाएँगे। तो यहाँ पर हमें किनारे से ही आधा इंच की दूरी पर सिलाई लगाते जाना है और बराबर से इसे रखते हुए नीचे और ऊपर से इसे खींचना नहीं है और इसको सेट करते जाना है। तो यहाँ पर हमने आस्तीन में पट्टी को सिल लिया है। अब हम इसे ऊपर की तरफ़ फोल्ड करेंगे और इस पर आधा इंच की इस पर पाइपिंग बनाते जाएँगे और अपने आर्म होल में इसको सेट करते जाएँगे। याद रहे कि हमें पट्टी को खींचना नहीं है और बराबर से रखते हुए ही इस पर सेट करते जाना है। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो यहाँ पर हमने एक तरफ़ की आस्तीन तैयार कर ली है। अब हम दूसरी आस्तीन भी सेम ऐसे ही पट्टी लगाते हो जाएँगे और तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर हमारे दोनों आस्तीन तैयार हो गए हैं। अब हम इसके नीचे घेर में सिलाई लगाएँगे। तो यहाँ पर हम एक इंच के कपड़े को फोल्ड करते हुए इस पर सिलाई लगाते जाएँगे और कपड़े को सेट करते जाएँगे। दोस्तों, ये टॉप बहुत ही आसानी से बनके तैयार हो जाता है और देखने में बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगता है। हमें एक बराबर से ही पट्टी को रखते जाना है और इस पर सिलाई लगाते जाना है और सिर्फ़ नीचे की तरफ़ हमें आधा इंच कपड़ा छोड़ना है, इससे हमें यहाँ पे इलास्टिक को पास करना है। तो यहाँ पर हमने आधा इंच कपड़े को छोड़ दिया है और अपनी सिलाई लगा ली है। अब हम इसमें इलास्टिक डालेंगे। तो यहाँ पर हमने इलास्टिक ले ली है और पूरे घेर में हम इस पर इलास्टिक डाल के इसको सेट कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने पूरे घेर में इलास्टिक डाल ली है। अब हम दोनों पार्ट को एक साथ निकालते जाएँगे और बराबर से इसके साथ आपस में जॉइंट करके इस पर सिलाई लगा देंगे और अपने कमर को सेट कर देंगे। तो यहाँ पर हमारी इलास्टिक पड़ गई है। अब हम इसके ऊपर का कॉलर जोड़ेंगे। तो यहाँ पर हमने जो कॉलर कट की थी, ऊपर की तरफ़ से आधा इंच रखते जाएँगे और इस पर सिलाई लगाते जाएँगे। दोस्तों, आप चाहे तो इसे बकरम पे भी तैयार कर सकते हैं। यहाँ पे हमने सिर्फ़ कपड़े का कलर तैयार किया है, क्योंकि ये हमारे बच्चे का टॉप है, क्योंकि उसके गले में यहाँ पे अगर बकरम डालेंगे तो चुभने की दिक्कत होती है। तो यहाँ पर हमने डबल फोल्ड करते हुए मेन सेंटर पे निशान लगा दिया है। अब आगे के पल्ले पे भी हम बीच सेंटर पे नोचिस लगाएँगे और यहीं पे हमारी पट्टी पे ये तैयार होगी। तो अब हम सबसे पहले कॉलर को तैयार करेंगे।
अब हम सबसे पहले इसका कॉलर तैयार करेंगे। तो यहाँ पर हमें एक इंच कपड़े को छोड़ते जाना है और फोल्ड करते हुए पूरे कॉलर पे ऐसे ही सिलाई लगा लेनी है। याद रहे कि हमें सिलाई बराबर से ही लगानी है, ना ही हमारी सिलाई चौड़ी होनी चाहिए, ना ही पतली, एक बराबर से ही पूरे कॉलर में सेट होनी चाहिए। तो यहाँ पर हमने पूरे कॉलर पे सिलाई लगा दी है। अब हम इसको बराबर से रख देंगे और किनारे का शेप देंगे और यहाँ पे हमने दोनों किनारे पे ऐसे ही शेप देना है। तो ऐसे शेप देते हुए हमें कॉलर को तैयार करना है। तो यहाँ पर हमने दोनों कॉलर पे सिलाई लगा दी है। अब हम इसको उलट के सीधा कर लेंगे और अपने गले को इसके साथ तैयार करेंगे। तो यहाँ पर हमने उलट के सीधा कर लिया है। अब हमारा जो हमने निशान लगाया था मेन सेंटर पर रखते हुए आगे का पल्ला ज्वाइंट करेंगे। यहाँ पर हमें बराबर से आधा इंच की दूरी पर ही इसको सिलाई लगाना है, जिससे कि हमारा आगे का कॉलर एकदम फिनिशिंग के साथ बैठ जाए। तो हमें यहाँ पे आधा इंच की दूरी पर सिलाई लगाते जाना है और आगे का पल्ला बैठाते जाना है। तो यहाँ पर हमने आगे के पल्ले में सिलाई लगा दी है। अब हम साइड के दोनों पल्ले पीछे के इस पर ज्वाइंट करेंगे। तो यहाँ पर हम पीछे के भाग को लेंगे और साइड में कॉलर के बराबर से इसको रखते जाएंगे और यहाँ पर भी हम आधा इंच की ही मार्जिन लेते हुए इस पर सिलाई लगाएंगे। दोस्तों, Gungun fashion world में आपको बहुत ही आसान तरीके से फुल ट्यूटोरियल और कटिंग और stitching की वीडियो देखने को मिलती है। बस आप लोग ऐसे ही हमारा सपोर्ट और साथ बनाए रखिएगा। ऐसे ही हम दोनों तरफ के कॉलर को बैठा के सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पर हमने दोनों तरफ के कॉलर को सेट कर दिया है। अब हम इसको अंदर की तरफ से कपड़े को फोल्ड करते जाएंगे और पूरे कॉलर में एक साथ इसको सेट करते जाएंगे और सिलाई लगाते जाएंगे। याद रहे कि हमें नीचे वाला कॉलर का कपड़ा खींचना नहीं है और बराबर से इसको सेट करके इस पर सिलाई लगाते जाना है। दोस्तों, Gungun fashion world आपका अपना चैनल है। आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अपने दोस्तों तक सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आगे आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुंच जाए। और हमें उम्मीद ही नहीं बल्कि पूरा भरोसा है कि आप लोगों को ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगी। तो यहाँ पर हमें कॉलर की तरफ से घुमाते हुए ऊपर के तरफ पूरे कॉलर में भी सिलाई लगा लेनी है। हमें ऊपर की तरफ कॉलर पे बिल्कुल किनारे से ही सिलाई लगानी है, जिससे कि हमारा कपड़ा दोनों तरफ से बराबर से बैठ जाए और हमारी कॉलर तैयार हो जाए। तो यहाँ पर हमारी कॉलर बन के तैयार हो गई है। अब हम इसका फाइनल लुक आपको दिखाते हैं। तो ये देखिए गाइज, हमारा कॉलर बन के रेडी हो गया है। पीछे आप इसमें हुक लगा सकते हैं। तो गाइज, ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल पर बने रहिए। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।